नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ सुमित शर्मा। Chhattisgarh वो राज्य जहां कुछ समय पहले तक कांग्रेस का राज था, लेकिन 2023 विधानसभा के नतीजों ने प्रदेश के रंग को बदल दिया है। अब प्रदेश के 70 फीसदी हिस्से पर बीजेपी का राज है। ये तो 2023 के परिणाम हैं। हकीकत यह है कि चुनाव और परिणाम के बाद धीरे-धीरे Chhattisgarh पर भगवा रंग चढ़ता जा रहा है। जो आम आदमी पार्टी जोश के साथ मैदान में उतरी थी, आज उसकी नींव हिल गई। सैकड़ों नेता बीजेपी में शामिल हो गए। इतना ही नहीं, कई और दलों का विलय हुआ है, कई और के आने की संभावनाएं भी हैं। ये सारी परिस्थितियां कांग्रेस और अन्य पार्टियों को सोचने पर मजबूर कर रही हैं और कह रही हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि Chhattisgarh में बीजेपी युग लौट आया है। आज इसी पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन आज की परिस्थितियों पर एक रिपोर्ट देख लीजिए हमारी।
आपकी हिली नींव, कांग्रेस नेता कर रहे फ्लिप, बीजेपी ने किया क्लीन स्वीप, लौट आया बीजेपी युग।
बोलो भारत माता की जय। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी।
लौट आया है बाहुबली बनकर, सामने वाले की नींव तक उखड़ गई। न नेता बचे, न पार्टी बची, न वोट बैंक बचा, न मेहनत काम आई। Chhattisgarh में एक बार फिर बीजेपी युग लौट आया है। याद कीजिए साल 2018 का विधानसभा चुनाव, जब बीजेपी महज 15 सीट पर सिमट गई थी, कांग्रेस 65 सीट जीतकर हर जगह नजर आ रही थी। लेकिन समय बदला, हालात बदले और जो आंकड़े बदले, उसके बाद एक ही बात कहेंगे कि लौट आया बीजेपी युग। तब और अब की परिस्थिति पर नजर डालें तो 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 65 सीट जीती, बीजेपी को 15 सीट मिली, जबकि 10 सीट अन्य के खाते में गईं। ये आंकड़े देख लिए, अब 2023 विधानसभा चुनाव के आंकड़े देखिए। 2023 विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने 54 सीट जीती, कांग्रेस 35 सीट पर सिमट गई। मानचित्र पर रंगों का परिवर्तन हुआ है, ऐसा कि देखकर कोई भी कहे कि लौट आया है बीजेपी युग। अब बात आज की और उस पार्टी की जिसने Chhattisgarh में जोश के साथ कदम रखा, लेकिन आज उसकी नींव तक नजर नहीं आ रही। आम आदमी पार्टी के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष समेत कई नेता बीजेपी के हो गए। इतना ही नहीं, अखंड लोकतांत्रिक पार्टी ने बीजेपी में विलय कर लिया है। मतलब अब सिर्फ भगवा ही भगवा रंग नजर आने वाला है। बीजेपी ने गमछा पहनाकर कार्यकर्ताओं का स्वागत किया।
लोक कल्याण की योजनाओं से प्रभावित होकर के समाज जीवन का प्रत्येक वर्ग लगातार ज्वाइनिंग हो रही है और आने वाले दिनों में और ज्वाइनिंग आपके सामने दिखेगी।
देखिए, अभी सूची अंतिम रूप तो दी नहीं है अपन ने, लेकिन आम आदमी पार्टी के लगभग सभी लोग, लगभग एक आध दो लोगों को छोड़ के पूरी उनकी स्टेट यूनिट शामिल हो रही है और उनके साथ लगभग हजार कार्यकर्ता शामिल हो रहे हैं।
अब ये रंग इशारा कर रहा है कि लोकसभा में क्या होने वाला है। श्याम बिहारी जायसवाल ने तो इतना तक कह दिया कि आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का खाता भी नहीं खुलेगा, सभी 11 लोकसभा सीट बीजेपी जीतेगी।
पिछले बार तो इनको 11 के 11 में बढ़त मिली थी, कितने सीट आए, और अब तो जैसा इनका गणित का कैलकुलेशन है उसके हिसाब से तो जीरो सीट आ रहे हैं। पिछले बार 11 के 11 में था तो दो आए थे बॉर्डर बॉर्डर में, और जैसा ये पाँच का दावा कर रहे हैं कि बढ़त में है तो उस हिसाब से तो जीरो सीट इनकी आ रही है।
कांग्रेस के कई ऐसे नेता हैं जो आने वाले समय में बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, जिसमें नंद कुमार साय, चिंतामणि महाराज, अनूप नाग जैसे नेताओं की लंबी कतार है। अब देखना यह है कि Chhattisgarh लोकसभा चुनाव से पहले और कितने लोग बीजेपी का दामन थामते हैं। Bureau report, news18.
तो Chhattisgarh में क्या लौट आया है बीजेपी युग, इस पर हम चर्चा करेंगे। कुछ खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस पर चर्चा करने के लिए। बीजेपी के प्रवक्ता हैं प्रवीण साहू जी हैं। प्रवीण जी, बहुत स्वागत है आपका। कांग्रेस प्रवक्ता हैं सत्यप्रकाश सिंह जी। सत्यप्रकाश जी, आपका भी बहुत स्वागत करता हूं मैं। और राजनीतिक विश्लेषक हैं अपने हमारे साथ बाबूलाल शर्मा जी। शर्मा जी, आपका भी बहुत स्वागत है News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। सबसे पहले शुरुआत शर्मा जी आपसे ही करना चाहूंगा, क्या अब Chhattisgarh में जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो इस विचारधारा पर काम कर रही हैं या सोच रही हैं कि जिसकी सरकार उसके साथ?
रही है। लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं और जो माहौल इस वक्त देश में कल राम मंदिर के बनने के बाद बना है और जिस तरह से चैनल्स में जिस तरीके की तस्वीरें आ रही हैं, जिस तरह के समाचार आ रहे हैं, उसने पूरे देश में बहुत से लोगों को प्रभावित किया है।
जी। हम्म।
निश्चित रूप से ऐसा जो अर्धमन रखने वाले जो पार्टी में जो लोग हैं अन्य पार्टी में, वो निश्चित रूप से कोई ना कोई ऐसा निर्णय लेंगे। और वक्त जो है वो लोकसभा चुनाव का है और भारतीय जनता पार्टी भी उदार हृदय से जो है लोगों को लेने को तैयार बैठी है, क्योंकि लोकसभा का चुनाव है।
हम्म। हम्म।
उनको भी लोगों की जरूरत है, ऐसे माहौल की जरूरत है कि ये फैले कि सारी सारे जो विरोधी दल है उनमें से लोग छट छट के जो है हमारे साथ आ रहे हैं और निश्चित रूप से ये माहौल बनेगा। ये शुरुआत अभी हुई है कि पूरी की पूरी आपकी आप पार्टी जो है, आम आदमी पार्टी जो यहाँ पे अभी पैदा ही हुई थी, मुश्किल से अभी उसके ज्यादा दिन नहीं हुए हैं उसके कुछ नाम आने पे, कुछ नाम पैदा हुए थे, कुछ नाम चर्चा में आए थे, वो सारे के सारे लोग जो है भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, कांग्रेस में नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
तो ये चर्चा चलेगी कि भारतीय जनता पार्टी आकर्षण का केंद्र है।
हम्म।
इस वक्त जो है लोकसभा के चुनाव में आकर्षण का केंद्र बिंदु लोकसभा है, ये भारतीय जनता पार्टी है।
बिल्कुल, तो क्या बाबूलाल शर्मा जी आप इसे राम मंदिर का प्रभाव मान रहे हैं?
उसी निश्चित रूप से राम मंदिर के प्रभाव के अलावा जो है स्थानीय नेताओं और ओम माथुर जी जो हैं वो एक चतुर राजनीतिज्ञ हैं, उनको मालूम है कहाँ कहाँ किस किस जगह से कैसे कैसे संपर्क बनाना चाहिए और कैसे करना चाहिए।
हाँ। हाँ।
तो वो जो माहौल Chhattisgarh में बना रहे हैं वो निश्चित रूप से बची हुई दो जो दो सीट है जो कांग्रेस को मिली थी उस पर भी उनका हमला है।
हाँ। हम्म।
और निश्चय ये जो आम आदमी पार्टी का जो माहौल है वो क्षेत्र में भी है जहां पर चांपा जांजगीर जहां पर इनकी सीट नहीं आई थी कोरबा साइड में, इस तरह से जो है ये अपने एक प्रयास है और इस प्रयास में मुझे लगता है कि एक माहौल बनेगा और उनकी उनके उद्देश्य की पूर्ति होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे आप चिंतामणि महाराज और अनंत कुमार साई, चलिए दो तो मान लेते हैं कि पहले भी भारतीय जनता पार्टी के सदस्य थे, वो वापस लौटाएंगे अपने घर, ये मान लिया हमने।
हम्म।
रामसुंदर दास का जाना जो है एक बहुत बड़ी उपलब्धि इनके लिए होगी, निश्चित रूप से उसमें एक बहुत बड़ा प्रचार मिलेगा कि रामसुंदर दास जैसे व्यक्ति जो धार्मिक व्यक्ति है, प्रभावशाली व्यक्ति है, उनको जो है भारतीय जनता पार्टी में शामिल होना पड़ा, वो कांग्रेस के लिए एक प्रकार के हार का विषय होगा, उनके लिए एक मुंह छुपाने वाली स्थिति बनेगी।
हम्म।
तो ये जो है ये महत्वपूर्ण एक माहौल बन रहा है और ये माहौल जो है लोकसभा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण होगा।
बिल्कुल ठीक है बाबूलाल शर्मा जी, मैं लौटूंगा आपके पास। सत्यप्रकाश जी, क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या हुआ विपक्ष को? बड़े ही जोश के साथ विपक्ष लोकसभा चुनाव के पहले एक मंच पर इकट्ठा होता है एनडीए के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ, लेकिन जैसे जैसे लोकसभा चुनाव की तारीखें नजदीक आ रही हैं, विपक्ष अब बिखरता हुआ नजर आ रहा है। सत्यप्रकाश जी।
<clears throat> देखिए सुमित जी, विपक्ष तो एकजुट ही है, विपक्ष एकजुट है तभी तो इस लोकसभा में क्या हालात है वो सबके सामने है, क्यों डेढ़ सौ सांसद निलंबित करना पड़ता है, उसमें ज्यादा नहीं जाऊंगा, मैं Chhattisgarh की परिप्रेक्ष्य में बात करूंगा।
जी।
देखिए, आम आदमी पार्टी हो या अखंड लोकतांत्रिक पार्टी आपने बना लिया या अजीत जोगी जी की कांग्रेस पार्टी, जोगी कांग्रेस की बात कर ली जाए, तो ये जो छोटी जो दल होती है, जो छोटी पार्टियां हैं, वो कहीं ना कहीं जब इनका अस्तित्व एकदम खतरे में हो जाता है तो वो अपना आधार ढूंढती है।
हम्म। हम्म।
और आधार देखिए, वो, वो उसमें कोई दो राय नहीं है कि जिसकी सरकार रहेगी, जिस राजनीतिक दल की सरकार रहेगी, उसकी तरफ आकर्षित होते हैं, जैसे बाबूलाल शर्मा जी ने बताया, तो वही कि इसी वजह से वो छोटे दल के हैं, उनका अपना एक राजनीतिक भविष्य उनको चुनना है, तो राजनीतिक भविष्य फिलहाल वो आकर्षित होंगे इसकी तरफ, बीजेपी की तरफ, क्योंकि Chhattisgarh में भी उनकी सरकार है।
हम्म। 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 हम्म।
तो देखिए, जहां तक हमारी बात है, आप राम सुंदर दास जी ने तो खुद ने खंडन कर दिया, वो क्यों नहीं जा रहे हैं, तो तमाम चीजें हैं।
हम्म। हम्म।
ये, ये सिर्फ और सिर्फ अभी चुनाव खत्म हुआ, लोकसभा चुनाव है, तो ये पार्टी में जाना होगा, वो कांग्रेस पार्टी से कोई नहीं जा रहा है, ये सबसे बड़ी बात है।
हम्म।
देखिए, इंडिया गठबंधन कर लिया या मैं कांग्रेस पार्टी Chhattisgarh में बात करूं, कांग्रेस पार्टी से एक भी नेता नहीं जा रहा है। राम सुंदर दास जी की जब बाबूलाल शर्मा जी ने बात की, उन्होंने खुद ने खंडन कर दिया है। तो हम तो एकजुट है।
अच्छा, तो सत्यप्रकाश जी, छोटे दलों के छोटे दलों के बीजेपी के प्रति आकर्षित होने से क्या कांग्रेस को नुकसान नहीं होने वाला?
देखिए, एकजुटता की वजह से देखिए सवाल खड़े हो रहे हैं, इसीलिए तो दिक्कत हो रही है ना।
क्या विपक्ष को इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला? क्या क्या विपक्ष इस पर विचार नहीं करेगा क्या?
नहीं, देखिए, यहाँ, यहाँ की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आम आदमी पार्टी क्या जनाधार है, यहाँ पे आधार क्या है, अखंड लोकतांत्रिक पार्टी क्या आधार है?
हम्म।
तो वही मैं बोल रहा हूँ, कांग्रेस उससे क्या फर्क पड़ रहा है?
हम्म।
कांग्रेस का अभी भी आप बात कर लीजिए तो कांग्रेस का वोट शेयर वहीं का वहीं, आम आदमी पार्टी कितना वोट शेयर हुआ पिछली बार से और कम हो गया उनका होता है।
हम्म।
तो वही मैं बोल रहा हूँ, यहाँ के हिसाब से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
हम्म।
वो और सबसे बड़ी बात, जो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता या जो नेता उपाध्यक्ष जो है वो गए भी है, उनका क्या जनाधार है? अगर व्यक्ति के हिसाब से मैं बात कर लेता हूँ तो उनका क्या जनाधार है? तो इसलिए बोल रहा हूँ कि वो कहीं भी जाए कांग्रेस को फर्क नहीं पड़ना है। मगर अगर पूरे रूप में अगर भारत की मैं बात करूं तो कांग्रेस का गठबंधन, जो इंडिया गठबंधन है, वो बहुत मजबूती के साथ खड़ा है।
हम्म।
इसलिए तो इनको तकलीफ हो रही है, डेढ़ सौ साल से निलंबित करना पड़ रहा है, सवाल पूछ रहा है महंगाई बेरोजगारी में, इसलिए तो इनको तकलीफ हो रही है। मजबूती के साथ खड़े होने की वजह से तो तकलीफ हो रही है। और इसलिए बोला कांग्रेस पार्टी से कोई नहीं जा रहा है, बीजेपी चाहे जितना ही कर ले, जनता इनसे सवाल कर रही है।
अब, अब सत्यप्रकाश जी, ये कैसी मजबूती है विपक्ष की?
नेता इधर जा रहे उधर नहीं, ये मूल मुद्दा नहीं है सुमित जी, सवाल वही है।
इंडी गठबंधन की ये कैसी मजबूती है कि वहां पर arvind kejriwal एक ही मंच पर राहुल गांधी के साथ खड़े रहते हैं और Chhattisgarh में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं, ये कैसी मजबूती है?
देखिए सुमित जी, सुमित जी ये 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 तो आम आदमी पार्टी का अंदरूनी मामला है ना।
जी हाँ,
अगर उन किसी राज्य का कोई भी पार्टी का लोग जाते तो ये तो आम आदमी पार्टी का अंदरूनी मामला है, उसमें कांग्रेस पार्टी इसका क्या जवाब देगी? उनके प्रवक्ता जवाब देंगे, आम आदमी पार्टी के लोग तो जवाब देंगे, तो ये तो उनका अंदरूनी मामला है।
नहीं, आप, आपने उनसे गठबंधन किया ना।
मगर मैं इंडिया गठबंधन की बात कर रहा हूँ, अपनी कांग्रेस पार्टी की बात कर रहा हूँ।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है।
तो मैं वही बोल रहा हूँ ना, गठबंधन हमारा मजबूत है, हमारे गठबंधन में थोड़ी ना दिक्कत हो रही है।
आम आदमी पार्टी की तरफ से प्रवक्ता विजय झा भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। विजय जी, आपका बहुत स्वागत करता हूं। News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh में क्या कुछ कहना चाहेंगे? Chhattisgarh में जो राजनीतिक हालात बन रहे हैं, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, आपका एक रिएक्शन विजय जी।
देखिए, केवल Chhattisgarh की नहीं, पूरे भारत स्तर पर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी की सरकार विपक्षियों को इतना प्रताड़ित कर रही है, जो लोग बीजेपी में ज्वाइन कर ले रहे हैं उनका सब छूट है। अभी क्या है, राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट।
हम्म।
मुझको ये समझ में नहीं आ रहा है कि जब arvind kejriwal जी का इस देश में पूरा एक माहौल बन रहा है, उस समय में हमारे आम आदमी पार्टी के लोग यदि भाजपा में जा रहे हैं तो मुझको लगता है वहां भी झाड़ू लगाएंगे। आम आदमी पार्टी में तो झाड़ू लगा ही रहे थे।
हम्म।
सवाल ये नहीं है कि कौन कहाँ जा रहा है। राजनीति में और लोकतंत्र में लोगों को आने जाने की स्वतंत्रता तो है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, चाहे राम सुंदर दास जी जाएं, चाहे जोगी कांग्रेस के लोग जाएं, चाहे आप पार्टी के लोग जाएं। और लोगों को लग रहा है कि लोकसभा चुनाव में अभी जो राममय वातावरण है, भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में भी सरकार बनेगी, Chhattisgarh में भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट बहुमत की सरकार है, कहीं कुछ होना नहीं है।
हम्म।
तो लोगों को लगता है कि सबसे अच्छा दुकानदारी अभी पांच साल का राजनीतिक जीवन यदि जिसको सुरक्षित करना है वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर रहा है और जा रहे हैं, और जो लोग जा रहे हैं उनको बधाई है। लेकिन उनको नंद कुमार साय जी से सीख लेना चाहिए, उनको विद्याचरण जी, पवन दीवान जी, तरुण चटर्जी से सीख लेना चाहिए।
हम्म।
Chhattisgarh और हिंदुस्तान की जनता दल बदल को बर्दाश्त नहीं करती, स्वीकार नहीं करती, उसको अवसरवादी मानती है।
हम्म। ठीक है, अब आप, अब विजय झा जी, अब आप समझ रहे हैं कि आज की सियासत की पृष्ठभूमि ऐसी ही हो गई है, तो क्या विपक्ष हाथ खड़े कर देगा?
कुछ नहीं करेगा।
बिल्कुल नहीं खड़ा करेगा। देखिए, राजनीति
जी जी,
राजनीति संघर्ष करने का मार्ग है, जनता की सेवा के लिए संघर्ष करना है। जिनको पद चाहिए, प्रतिष्ठा चाहिए, पैसा चाहिए, वो तो सत्तारूढ़ पार्टी के साथ सदा जुड़ते चले आए हैं, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन ये जो आप अभी हमारे साथी बोल रहे थे, आप पार्टी का कोई वजूद नहीं है, आप पार्टी का क्या है साहब, इसी हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी केवल दो सीट पाई थी और संघर्ष किए अटल आडवाणी जी, तो एक बार सरकार बनी, दो बार सरकार बनी।
ये तो आपके वही साथी बोल रहे हैं ना जो आपके साथ इंडी गठबंधन में शामिल है।
राजनीति में उतार चढ़ाव होते रहता है।
जी जी विजय जी, ये तो आपके वही साथी बोल रहे हैं जो आपके साथ इंडी गठबंधन में शामिल है।
इंडिया गठबंधन में शामिल है।
हाँ।
नहीं, वो ठीक है ना, इसीलिए तो उनको भी बोल रहा हूं मैं कि हमको अपने स्तर पे देखना है, अपने स्तर पर सोचना है और अभी बहुत जल्दी मत करो, लोकसभा चुनाव तक के देश और प्रदेश प्रदेश की स्थिति का इंतजार करिए। जो राजनीति में धैर्य से शांति से रहता है, मैं आपको बता दूं, धैर्य और शांति में रहने का भी तत्कालिक टी एस सिंहदेव जी से कोई सीखे कि राजनीति में कैसा शांत धैर्य और पार्टी के प्रति समर्पित रहते हैं।
हम्म ठीक,
अरे जब पार्टी संकट में है, परेशानी में है, तब उस समय यदि कोई पार्टी छोड़ता है तो ये उसके लिए दुर्भाग्यपूर्ण है, उसका कोई भला होने वाला नहीं है, ये हम मानते हैं।
हाँ हाँ, लौटूंगा विजय जी आपके पास लौटूंगा, दोबारा लौटूंगा।
और जिसको जहां जाना है उनकी स्वतंत्रता है, कोई रोक भी नहीं सकता।
प्रवीण साहू जी भी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका भी एक रिएक्शन। साहू जी क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले भारत माता की जय कहूंगा, जय Chhattisgarh. आपके सामान्य चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार। और आज आज का दिन बहुत ही विशेष है क्योंकि आज आदरणीय नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती है, तो उनके चरणों में सादर वंदन नमस्कार। देखिए, जिस प्रकार मोदी जी की नीयत है और पूरे भारतीय जनता पार्टी की नीयत, निष्ठा और हमारे कार्य है, उसके कार्य को लेकर प्रभावित होकर चाहे बहुत सारे लोग हैं या अनेक पार्टी है, आज निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी में प्रवेश किए, प्रमाणित करता है कि मोदी जी की कार्यनीति सफल है, क्योंकि उनकी निष्ठा इस देश को सर्वत्र सर्वोत्तम रूप से आगे बढ़ाने की है।
हम्म
रही बात विपक्ष की, तो विपक्ष जो है केवल अपने एक परिवार के इर्द गिर्द बचा हुआ है। चाहे मैं गांधी परिवार की बात करूं या केजरीवाल जी के परिवार के संबंध की बात करूं, तो वो लोग परिवार से घिरे हुए पार्टी है। इसलिए जब उनके कार्यकर्ताओं को लगता है कि देश का विकास नहीं हो रहा है, केवल एक व्यक्ति विशेष, एक पार्टी विशेष या केवल कह सकते हैं कि एक परिवार विशेष का अगर लाभ हो रहा है, उनसे उनकी भावनाएं आहत हो रही थी और इसलिए देश हित में आज जो निर्णय लिया है उसका मैं स्वागत करता हूं। आदरणीय विजय जी मेरे साथ बैठे हुए वो कह रहे थे कि राम नाम की लूट है। मैं कहना चाहता हूं कि देखिए, ये राम नाम की लूट नहीं है, ये इनकी बौखलाहट है, क्योंकि इनके साथी गए हैं छूट। निश्चित रूप से उनको यह ज्ञात हुआ है कि उनके दल में केवल एक व्यक्ति का ही निश्चित रूप से चल, जो कह सकते हैं कि अधिनायकवाद चल रहा था और देश हित में कोई काम नहीं हो रहा था। जिस प्रकार दिल्ली में देखते हैं कि केवल एक व्यक्ति के लिए लगभग 40 करोड़ से अधिक का एक आलीशान बंगला बनाया जाता है। ये वही व्यक्ति है जो सत्ता आने से पहले कहता है कि मैं छोटी सी गाड़ी में घूमूंगा सत्ता आने के बाद और कभी भी कांग्रेस से गठबंधन नहीं करूंगा, लेकिन इंडी गठबंधन की बात करें या अनेक अवसर पर देखते हैं, ये प्रमाणित करता है कि अवसरवादी थे।
हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है विजय, विजय जी, विजय जी, विजय जी, विजय जी तीस सेकंड, विजय जी ठीक है, विजय जी तीस सेकंड, विजय जी
जी। देखिए, ये जो हमारे साथी बोल रहे हैं ना कि नरेंद्र मोदी का बहुत अच्छा काम है, उनका काम है, इसलिए लोग भाजपा में आ रहे हैं। क्यों अभी विधानसभा चुनाव के पहले नरेंद्र मोदी का काम खराब था क्या? उस समय चुनाव के पहले कितने लोग पार्टी में ज्वाइन किए, सत्ता में आने के बाद ज्वाइन किए। और ये जो बोल रहे हैं ना 40 करोड़ का केजरीवाल का, साहब Chhattisgarh में 270 करोड़ का भी विधानसभा बन रहा है, 160 करोड़ का राजभवन बन रहा है, भाजपा का सरकार आ गई है, क्या उसको रोकोगे?
बिल्कुल उत्तर देता हूं आपको मैं, आप उत्तर दीजिए ना। एक करोड़ रुपए के वहां पर केवल पर्दे लगे हुए हैं। ऐसी आम आदमी पार्टी, ऐसी आम आदमी पार्टी जहां पर उस प्रदेश के मुखिया के घर पर एक करोड़ रुपए से अधिक का केवल पर्दा लगा रहता है।
दिल्ली में नया लोकसभा भवन बनाने की क्या जरूरत है? जब केंद्र और राज्य कर्जे में डूबी हुई है तो उस समय नया भवन बनाने की क्या जरूरत है? जनता का पैसा है, आज आपकी सरकार बनी है, आप रोक दीजिए भूपेश बघेल के निर्णय को, क्यों जनता के पैसे को फूंक रहे हैं?
यही पार्टी के इनकी नीयत है कि नहीं चाहते कि आम आदमी का हित हो। आम आदमी के नाम पर वोट पा लिए दिल्ली में, लेकिन आम आदमी के लिए कोई काम नहीं कर पा रहे। केवल केजरीवाल जी की स्थिति में काम करने वाले जनता देख रही है, इसलिए आपके अधिकांश कार्यकर्ता आज हमारे पार्टी में सम्मिलित हुई है।
अरे आम आदमी का काम कौन कर रहा है आप बताओ? आप कर रहे हो क्या आम आदमी पार्टी का काम? क्या जरूरत है नया विधानसभा बनाने का? क्या जरूरत है नया लोकसभा बनाने का?
यही प्रमाणित करता है कि आप क्या केवल चापलूसी करने वाले आगे बढ़ते हैं, लेकिन जो देश हित में काम करना चाहते हैं वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करते हैं।
कांग्रेस की नीतियों को बदलिए अब।
ये प्रमाणित करता है आज का जो है जिस प्रकार का सिनेरियो हमें देखने को मिला।
ठीक है, एक सवाल मेरा, एक सवाल मेरा सत्यप्रकाश जी से रह गया। सत्यप्रकाश जी, ये तो कांग्रेस की बात, ये तो आम आदमी पार्टी की बात हुई, लेकिन कांग्रेस की बात करें तो राम मंदिर का न्योता ठुकराने के बाद भी आपके कई कांग्रेसी नेता नाराज थे, कईयों ने इस्तीफे दे दिए हैं। तीस सेकंड सत्यप्रकाश जी।
देखिए जी सुमित सुमित जी देखिए वही मैं बोल रहा हूँ, आप में या आपने जैसे बोला मीडिया में ठुकराया नहीं गया, हमने कारण बताया। शंकराचार्य जी का अपमान हुआ है तो इसको ठुकरा लिए इसलिए कि हमने शंकराचार्य जी की बात मानी है। तो देखिए वो एक अलग विषय है और इस्तीफे के बाद वो अलग विषय है।
हम्म
और देखिए हम किसी को मना नहीं है, जैसे मैं भी जाऊंगा, निमंत्रण इंतजार नहीं कर रहा, मैं भी जाऊंगा राम मंदिर, हर कोई जाएगा राम मंदिर।
हम्म हम्म।
देखिए राम हर किसी के, हर किसी के कण कण में, ये कोई सर्टिफिकेट वाली बात नहीं है कि बीजेपी सर्टिफिकेट देगी आपको कि हम, हम राम के भक्त है कि नहीं है। तो ये सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक स्टंट चल रहा है, इसलिए हमने मना किया था।
लेकिन कांग्रेस के नेता तो एक, कांग्रेस के नेता तो यही कह रहे हैं ना कि हम नाराज हैं क्योंकि आला कमान ने न्योता ठुकरा दिया।
और गुरु शंकराचार्य जी को अपमान इसलिए मना किया। तो देखिए इस्तीफा, इस्तीफा कौन?
मेरे पास समय की बेहद कमी है। आप सभी का बहुत धन्यवाद। विजय जी, सत्यप्रकाश जी, बाबूलाल शर्मा जी और प्रवीण साहू जी, आपका भी बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, चर्चा के लिए। फिलहाल यहाँ पर रुकेंगे, बहुत छोटे से ब्रेक के लिए फौरन लौट रहे हैं।